दोस्तों एक मेरे रडार पे स्टॉक आया है जो कि burnpur cement है। इसको पिछले छः महीने से मैं ट्रैक कर रहा हूं और मुझे लगता है कि इसमें आप लोगों को ब्रेकआउट्स देखने को मिल सकते हैं। मैं आप लोगों को इसका अगर वीकली फॉर्म दिखा दूं, यानी कि इसके वीकली कैंडल को दिखा दूं, तो इसमें काफ़ी अच्छा ब्रेकआउट भी देखने को मिला है। प्लस यहाँ पे 2018 के बाद से कुछ ज़्यादा ही इसमें कह लीजिए कि लोगों ने खरीदारी कर करके इकट्ठा करने की कोशिश की है। तो ये एक पैटर्न है दोस्तों जिससे कि एक multibagger stock निकल करके आता है। और अगर मैं फंडामेंटल की बात करूँ तो फंडामेंटल मैं आप लोगों के साथ डिस्कस नहीं करने वाला हूँ, इस बात का ध्यान रखिए, क्योंकि बहुत से ऐसे स्टॉक होते हैं जिनके फंडामेंटल हम लोगों को बाहर से नहीं स्ट्रांग दिखते हैं, बट कंपनी के अंदर जो प्रमोटर्स होते हैं उनको इसकी नॉलेज होती है। तो हमें जो एक टेक्निकल एनालिस्ट होते हैं जो शॉर्ट टर्म में या फिर Penny Stock को ढूंढते रहते हैं, वो इन चीज़ों को ध्यान में रखते हैं कि किस तरीके का पैटर्न बन रहा है, हमें किस तरीके के टारगेट मिल रहा है और किस तरीके का Stoploss मिल रहा है। और जो लोग फंडामेंटल पे देखते हैं ना, वो लोग देखते हैं कि भैया कंपनी में क्या चल रहा है, कितनी खरीदारी चल रही है, ईपीएस कितना है वगैरह वगैरह। जो भी इनको फंडामेंटल में समझ में आए कि अर्निंग कितनी है, इनमें किस तरीके का डिविडेंड मिला है वगैरह वगैरह, बहुत सारी चीज़ें फंडामेंटल में लोग देखते हैं, पूरी बैलेंस शीट कंपनी की चेक करते हैं। तो उतना आप लोगों को समझाने में बहुत समय लग जाएगा फंडामेंटल एनालिसिस करने में। लेकिन अगर मैं burnpur cement के टेक्निकल एनालिसिस की बात करूं तो कुछ मिनटों में या फिर कहिए कुछ घंटों की एनालिसिस में आप लोगों को पता चल पाएगा कि इसमें क्या हो सकता है। देखिए दोस्तों, पिछले छः महीने से मैं इसको ट्रैक कर रहा हूँ। देखिए जब यहाँ पे एक ये ब्रेकआउट होने वाला था फरवरी में, तो फिर मुझे लगा कि ये एक स्टॉक अच्छा खासा बन सकता है, बट एक जो पैटर्न है कप एंड हैंडल वाला, वो कप एंड हैंडल फॉर्म होना जरूरी है। तो देखिए मैंने इसमें उस समय नहीं खरीदा क्योंकि मुझे लगा कि एक हैंडल यहाँ पे आ सकता है। तो देखिए फिर उसके बाद कितना ज़्यादा ये नीचे निकल करके आया है, यानी कि इसमें कितना ज़्यादा गिरावट है, एक छोटी सी डाउन ट्रेंड के साथ इसने फिर इस हफ्ते में ब्रेकआउट किया है। ये वीकली कैंडल आपको दिख रही है, यानी कि मंडे से लेकर के फ्राइडे तक में जो भी मूवमेंट होती है आप लोगों को एक एक कैंडल ये बता रही है। तो अभी तो फिलहाल ये बुधवार है, वेंसडे है जिस दिन ये वीडियो बना रहा हूं मैं आप लोगों के लिए, और यहाँ पे इसको ब्रेकआउट मिला है। दोस्तों यहाँ पे अगर आप लोग इस पैटर्न को देखें तो एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूं, क्योंकि देखिए अब हर दिन इसको ट्रैक कर पाना और आपको बता पाना थोड़ा सा मेरे लिए मुश्किल हो जाएगा, इसलिए मैं आप लोगों को ब्रेकआउट से पहले ही डिटेल देना चाहूँगा कि ये देखिए एक छोटा सा ब्रेकआउट यहाँ पे मुझे दिख रहा है और ये कप होता है, ये एक कप टाइप का शेप आप देखिए जिनको भी टेक्निकल एनालिसिस नहीं पता है, और ये एक तरीके का हैंडल यहाँ पे ये बन सकता है। ठीक है, तो एक कप एंड हैंडल का होता है कि अगर इसका ब्रेकआउट आता है कप एंड हैंडल का तो इसके पाँच गुना टारगेट आ सकते हैं, यानी कि यहाँ से ये 500% भी बढ़ सकता है। देखिए टारगेट से अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे मैं आप लोगों को एक टारगेट निकाल करके दिखाता हूँ।
तो जैसा कि मैंने आप लोगों को ये टारगेट दिखाया है, तो अभी फिलहाल देखिए ध्यान रखने वाली बात क्या है, हमें Stoploss हमारा क्लियर होना चाहिए। तो जो लोग भी अभी तक इसमें पोजीशन नहीं बनाए हैं या फिर कुछ Penny Stock ढूंढ रहे हैं, Penny Stock में इन्वेस्ट करने से पहले बता दूं या फिर खरीदने से पहले बता दूं कि इसमें रिस्क बहुत ज़्यादा होता है, इसमें आपके पैसे बहुत बुरी तरीके से डूब सकते हैं। लेकिन अगर आप लोगों को Stoploss क्लियर होगा तो आपका पैसा बच जाएगा डूबने से। तो देखिए जो लोग भी अभी इसमें पैसा डालना चाहते हैं तो उनके लिए एक Stoploss रहेगा पाँच रुपये पचास पैसे पे, ठीक है। ये Stoploss लेकर के ही आप लोग इसमें इन्वेस्ट कीजिएगा, वरना आप लोग इन्वेस्टमेंट करने से बचिएगा। तो अभी कल अगर market खुलता है यानी कि बृहस्पतिवार को, थर्सडे को, तो मे बी ये आप लोगों को ग्रीन लाइन पे खुले तो ठीक है, आप लोग बाई कर सकते हैं। बट मैं आप लोगों को क्या कहना चाहता हूं कि अगर आप लोग खरीदते हैं तो आप लोगों को यहाँ पे Stoploss रखना चाहिए, ठीक है। अपनी बाइंग पोजीशन अगर यहाँ तक आप लोगों की भी शिफ्ट हो जाती है तो भी आप लोगों का Stoploss यही रहेगा। और कोशिश कीजिएगा कि अगर market में थोड़ा सा नीचे की तरफ ये सिंगल डे में मूव करता है तब आप खरीदने की कोशिश कीजिएगा। ओपन market में तुरंत आप लोग बाई प्राइस मत कीजिएगा, market पे आप लोग प्राइस को रख करके, क्योंकि थोड़ा बहुत इसमें करेक्शन आ सकता है और वहां पे आप लोगों को अच्छी प्राइस मिल जाएगी। तो दोस्तों इसके ब्रेकआउट के बाद आप लोगों को जो टारगेट रखना है वो ये रखना है जो कि चौदह रुपए का हो सकता है और ये काफी अच्छा रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो बन रहा है। लगभग 3.69 का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो बन रहा है, यानी कि एक रुपए के रिस्क पे आप लोगों को साढ़े तीन रुपए का फायदा हो रहा है यहाँ पे। और जो लोग भी इसके साथ ऑलरेडी बने हैं, ठीक है, जिन्होंने भी यहाँ पे खरीदा है यानी कि मंडे वगैरह को खरीदा है, तो उनके लिए Stoploss रहेगा चार रुपए बीस पैसे पे। ध्यान से दोस्तों Stoploss को आप लोग लिख लीजिए, ठीक है, क्योंकि कई लोग ये सारी चीज़ें नहीं लगा सकते हैं। तो उनके लिए क्या रहेगा कि अगर वो खरीदना चाहते हैं तो चार रुपए तक का Stoploss लगा सकते हैं, जिन्होंने भी मंडे को खरीदा है या फिर पहले से लेकर के चले आ रहे हैं। चार रुपए से अगर ये नीचे जाता है तो आप लोग वहां पे तुरंत निकल जाइएगा, वरना ये स्टॉक आप लोगों को बहुत बुरी तरीके से चपत लगा सकता है। और जो लोग भी छः रुपए के ऊपर खरीद रहे हैं उनको ध्यान रखना है कि उनका Stoploss रहेगा पाँच रुपये पचास पैसे, ठीक है, क्योंकि हमें रिस्क रिवार्ड के साथ खिलवाड़ नहीं करना है। इसलिए आप लोगों का जो पहला टारगेट रहेगा इस ब्रेकआउट के बाद वो रहेगा चौदह रुपए का। और ये ज़रूरी नहीं है दोस्तों कि ये ब्रेकआउट आप लोगों को कर ही दे या फिर आए, एक हफ्ते, दो हफ्ते, तीन हफ्ते भी लग सकते हैं। तो इसलिए आप लोगों को थोड़ा धैर्य रख करके अपने Stoploss को ट्रेल करना होगा। तो अगर ये ब्रेकआउट होता है ना और फिर उसके बाद ये स्टॉक की मूवमेंट आती है तो आप लोगों का जो सेकेंड Stoploss रहेगा वो रहेगा सात रुपये पचासी पैसे पे, ठीक है। तो जो लोग भी यहाँ पे बाई कर रहे हैं ना, यानी कि यहाँ पे जो लोग भी बाई कर रहे हैं, तो मान लीजिए कि अगर आप यहाँ पे बाई कर रहे हैं आठ रुपए पे, तो आप Stoploss लगाएंगे सात रुपये पचास पैसे, वरना अगर इसको ब्रेक किया ना तो फिर आप लोगों को तगड़ा नुकसान हो सकता है, ये वाले Stoploss तक आ सकता है, इवन यहाँ तक भी आ सकता है। तो इसलिए अगर आप लोग सात रुपये पैंतीस पैसे के ऊपर खरीद रहे हैं तो आपका Stoploss सात रुपये पैंतीस पैसे ही होना चाहिए, उससे ज़्यादा करने, क्योंकि आपका फिर रिस्क एंड रिवॉर्ड सही नहीं बनेगा, ठीक है। तो इसलिए आप लोगों का जो रिस्क एंड रिवॉर्ड है वो कम से कम वन इस टू थ्री का बनना चाहिए, एक रुपए का रिस्क और तीन रुपए का फायदा। और दोस्तों अगर हम लोग टारगेट की बात करें तो यहाँ से काफ़ी अच्छी मूवमेंट हमें देखने को मिल सकती है अगर हम ये Stoploss लेकर के चलें। और अगर हम लोग पूरे टारगेट्स की बात करें तो हमें काफ़ी अच्छा टारगेट यहाँ से देखने को मिल सकता है। ऑलमोस्ट हमें चालीस रुपये तक का टारगेट आ सकता है। अगर ये पैनी और multibagger stock बनता है तो चालीस रुपये का ये टारगेट बन सकता है। आने वाले आठ से दस महीने में ये टारगेट्स आप लोगों को देखने को मिल सकता है। बट क्रॉस फिंगर आप लोगों को देखना है कि आपका Stoploss हिट ना हो। अगर हिट होता है तो आप लोग उसको जरूर लीजिए, आप लोग उसको अपने एड़ी का घाव मत बनाइएगा, वरना आप लोगों के पैसे यहाँ पे फंस सकते हैं और बाद में आप लोग मुझे ही गालियां सुनाओगे। तो ये है दोस्तों एक burnpur cement लिमिटेड जो आप लोगों के लिए Penny Stock बन सकता है। इसके लिए आप लोग देख सकते हो, अपने रिस्क पे ही इसमें इन्वेस्ट करें, मेरे कहने पे नहीं। बस मैं आप लोगों के सामने इसकी टेक्निकल एनालिसिस प्रेजेंट कर रहा हूँ कि क्या और कहाँ पे आप लोगों को मिल सकता है। होप ये वीडियो हेल्पफुल रही होगी समझने में। आप लोगों के क्वेश्चन नीचे कमेंट कर सकते हैं, किसी स्टॉक का रिव्यू चाहते हैं तो वो भी आप लोग नीचे कमेंट कर सकते हैं। मैं आप लोगों के लिए जल्द से जल्द वीडियो देने की कोशिश करूंगा। बाकी हम लोग नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। आप लोगों का दिन शुभ हो। जय हिंद।